हलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका अपने YouTube चानल अब जी टेक में आज इस वीडियो में हम जानने वाले है पैंन कार्ड की अप्लिकेशन घर बेटेक कैसे करें वो आपके mobile के थुरू तो दोस्तो mobile के थुरू pancard की application देना आसान है और pancard जो है आपके घर में आपके घर के address पर 10 से 12 दिन में आ जाएगा इसके लिए आपका आधार card जो है वो verified होना जरूरी है अगर आधार verified नहीं है तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है आपको आधार card के site के उपर जाना है और वहां से आपको आपके mobile number के उपर OTP लेकर आधार को verified करना है तो यह तो बात अलग हो गई आधार verification करने की लेकिन अगर आप घर बैटे pancard निकालना चाहते हो तो मैंने condition बता दी कि आपका आधार जो है वो verified होना चाहिए तो pancard का application आप अपने mobile से किस तरह से दे सकते हो इसके बारे में इस वीडियो में आपको डीटेल में बताने वाला हूँ लेकिन इससे पहले एक request है अगर आप हमारे चैनल पर first time आये है तो हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिए और अगर वीडियो आपको बहुत अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइ बेजने की जरूरत नहीं है हम एक वाई सी के तुरू यह application करने वाले है तो यह बात ध्यान में रखे कि आप आधार कार्ड आपका आधार कार्ड है उसके उपर आपकी complete date of birth और आपका mobile नंबर जो है वह आपके आधार कार्ड से link होना बहुत जरूरी है यह चीज़े अगर आप ध्यान में रख लेगे तो आप घर बेटे अप्लिकेशन कर सकते हो तो चलिए देखते हैं mobile के उपर तो दोस्तों यहाँ पर आपको ब्राउजर में आना है आपके मोबाइल के तो मैं यहाँ पर ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च करना है और पार यहां पर फार्ट वेबसाइट गाकाelnे से पहले यहां पर गूं यहां पर Indian citizen for new pen के लिए अपलाई कर रहे हो तो new pen के लिए लिखना है फिर category select करना है आपको individual के लिए उसी तरह से टाइटल में आपको आपके नाम का टाइटल आप श्री श्रीमती जो भी हो यहां पर last name मैं लिख लेता हूँ उसी तरह से first name आपको यहां पर लिखना है इसके बाद middle name आपको लिखना है इसके बाद date of birth जो application कर रहा है उसकी date of birth यहां पर लिखना है DD MMYYYYY के format में हो गया अभी आपका email ID यहां पर लिख लेना है इसके बाद यह जो CAPTCHA आपको दिख रहा है वो यहां पर इंटर कर लेना है और इसके बाद by submitting data इसके उपर click करना है तो by submitting data इसके उपर click करने के बाद आपको यहां पर कुछ लिखावा दिख रहा है तो यहां पर कुछ चीज अगर चूट गई है तो आपको देख लेना है यहां पर मेरा mobile number चूट गया है तो mobile number में यहां पर लिख लेता हूं और यहां पर फिर से अभी submit के उपर मैं click कर देता हूं तो इस तरह से मैंने submit के उपर click कर दिया अब देखिए आपे continue with pan application form यह से लिखा हू तो में digitally through ekyc paperless की थूब को करना है इसके लिए आपका आधार काड़ जो है वो verify होना जरूरी है तो हमरा आधार काड़ जो है वो verify है verify के लिए आपका mobile number याद रखिए जिस mobile number से आपका आधार वो काड़ लिंक है वही mobile number आपको यूज करना है इसमें तो यहाँ पर आधार नंबर के आपके लास्ट फोर डिजिट अपको यहाँ पर एंटर करना है तो यहाँ पर मैं 4 डिजिट एंटर कर लेता हूं तो यहाँ पर आया है यहाँ आगरी देट फोटोग्राफ इस कि इसी तरह से आपको जेंडर सेलेक कर लेना है और यहाँ पर आपको किसी दुसरे नाम से जाना जाता है ऐस तो वहाँ है तो नू करना अगर है तो मतलब फादर का नाम आपको यहां पर इंटर होन करना है आपको यहां पर फर्स्ट नेम लिख लिए और यहां का फादर का मीडल नेम यहां से लिख लेना है तो फादर मीडल नेम मैंने यहां पर लिख लिए और यहां पर मदर का लास नेम मदर फर्स्ट नेम और उसके बाद mother का middle name उसके बाद parents name to be printed इसमे father name मैंने select कर लिया है आप चाहे तो mother name भी select कर सकते हो तो इसके बाद आपको next के उपर click करना है तो यहाँ पर next के उपर click करने के बाद और एक form open हो गया यहाँ पर personal detail center करना है आपके source of income में मेरी source of income salary है उसके बाद address में आपका residence address जो है आधार card से आएगा office address भी यहाँ पर same आपका जो address है आधार card पर वही same enter कर लेना है तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ name of the office में अपने घर का पता ही लिखना है name of office में भी तो same address में यहाँ पर enter कर ले रहा हूँ और यहाँ पर आपके locality या फिर sub area लिख लेना है आपको सब जो भी आपका तरसिल हो लिख लेना है उसके बाद इसके बाद आपका City City का Name यहाँ पर लिख लेना है आपको इसके बाद State Select करना है। इससे पहले आपको Country Select कर लेना है बाद 75 स्टेट से लेक्रेंगे पहले कांट्री सिलेक कर लेता हूं मैं पहले इसके बाद स्टेट सिलेक करना है उसके बाद आपको पिन कोड एंटर करना है आपके अरिया का पिन कोड इसके बाद आपको कंट्री कोड सिलेक करना है यहां पर इंडिया का कंट्री कोड 91 है मैं जैसे इंडिया लिखता हो यहां पर 91 लिखा देता है उसी तरह से आपका STD नमबर अगर आपके पास STD नमबर है तो STD नमबर आप लिख सकते हो और यहां पर मोबाइल नमबर तो है ही और यहां पर मेल आईडी डिफॉल्ट में आ गया और फिर अगर आप रिप्रेजेंटिटिव ऐसी अपॉइट करना चाहते हो तो आपको यस करना है मुझे नहीं करना इसलिए मैं नो कर देता हूं तो यहां पर अभी आपको नेक्स कर देना है पहले यहां पर आपको एरिया कोड वगेरे डालना है तो यहां पर आपको हेल्प में दिया गया है कि एरिया कोड किस तरह से सिलेक करना है तो यहां पर पहले आपको स्टेट सिलेक कर लेना है आपका और सबसे पहले हमने इंडिया के उपर करके यहां अभी स्टेट सिलेक करने के अबवाद आपको यहां पर आपका area से लेक करना है किस location के लिए आप अपना pancard मंगा रहे हो आपके city का नाम तो यहाँ पर मैं नाकपूर के लिए तो जो EPF का जो पैनकाट का जो ओफिस है सबडिविजनल ओफिस वो नाकपूर के रेंज में आता है तो यहाँ पर नाकपूर सिलेक कर लिया मैंने तो यहाँ से अभी EO Code चूज करने के लिए आपको आपके कंडिशन के हिसाब से देखना है आपकी इंकम वगेरा जो भी है आपका बिजनेस है क्या करते हो आप उसके हिसाब से आप पैनकाट निकाल सकते हो तो हम सर्वंट है गवर्मेंट सर्वंट के हिसाब से स्टेट गवर्मेंट के तो यहाँ पर स्टेट गवर्मेंट सर्वंट के हिसाब से यहां पर मैं चूज कर लेता हूँ, मेरा एरिया कोड, एवो कोड क्या आएगा वो, यहां पर टिक करना है आपको, और यह टिक होने के बाद आप देखेंगे कि उपर में आटोमेटिकली सारी चीजे आ गई है, आप देख सकते हो, रेंज कोड, एवो कोड, एवो नमबर सारी चीजे आ गई है, तो अभी मैं यहां से नीचे आता हूँ, और next के उपर क्लिक कर लेता हूँ, उसके बाद आप यहां पर देख सकते हो, document submitted as a proof, यहां पर तीनों जगा पर आपका आधार आया है, date of birth के लिए, address के लिए, और identity के लिए, तीनों के लिए आधार काट default में सिल देखेंगे, यह select के उपर आपको आना है, और himself, himself के उपर क्लिक करना है, क्योंकि आप खुझ से ही declaration दे रहे हो, यहां पर आपका place का नाम लिखना है, मैं आप पर place का नाम लिख लेता हूँ, उससे तरह से date जो है default में आती हो, फिर बाद में, यहां आने के बाद आपको य save dropped इसके उपर भी click करते रहना है, ताकि आपका data जो है, जितना भी feel किया है आपने है, वो lost ना हो, तो इस तरह से हमारा submit हो गया, अभी यहां पर आपको कुछ details fill करना है, तो यहां से आपको आपके आधार काट के 8 digits जो है, वो fill करना है, first 8 digits, मैं यहां पर लिख लेता तो इसमें verification के लिए, अब मैं यहां पर full name दिखा लिखा हुआ है, already हमारा full name यहां पर आपको लिखा हुआ दिख रहा है, यहां उसी तरह से हमारा पूरा नाम किस तरह से आएगा, उसी तरह से data of birth क्या है, वो चाहरे सारी चीच्चे आपको यहां पर दिखाए दे रहे है, तो इसी तरह से gender, फिर registration number है, तो registration number डाली है, नहीं तो compulsory नहीं है, इसी तरह से whether physical pen card is required, यहां पर देखिए yes कर रहा है आपको, physical pen card के लिए, उस तरह से यहां पर father name और mother name में आप देख सकते हो, उसी तरह से और नीचे आना है, आपको आपका जो form आपने feel किया था, वो किस इस तरह से feel किया है, आपको यहां पर दिखाए देंगा, तो यहां पर सारी details जो है, वो हमने feel कर दी है, और e-sign, e-kyc के लिए हम apply करने वाले हैं, तो यहां पर देख सकते हो, आपके जो भी proof of identity और proof of address आपको दिखाए दे रहा है, proof of date, पहले form को अच्छी तरह से चेक कर और फिर बाद में proceed के उपर क्लिक करें, तो इस तरह से हम online payment के लिए यहां पर आ चुके है, पहला option है demand run, second option है payment through paytm, और पेटियम में और भी options automatically आते है, debit card, credit card के, तो यहां पर हमें charges लग रहे है, 106 रुपे करिब-करिब, और यहां पर देख सकते हो आप, तो यहां से online payment through बेटियम के उपर क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है, और यहां पर I agree to the terms of services इसके उपर क्लिक करके, proceed to payment इसके उपर आपको क्लिक करना है, तो यहां पर मैं proceed to payment इसके उपर क्लिक कर लेता हूँ, यहां पर आपका online payment application यहां पर लिखाई दे रहा है, तो online payment application यहां पर आया है यहाँ पर आभी आपको pay confirm के उपर क्लिक करना है ताकि आप payment कर सको तो मैं यहाँ पर pay confirm के उपर क्लिक कर लेता हूँ और इसके बाद आप जो है वो option आपके आप सामने आ जाते है payment के pay tm debit card credit card भी map upi तो हम debit card के थूप payment कर रहे हैं तो यहाँ पर नमBER हमें लिखके लिना है और यहाँ पर मैं card number एंटर कर देशा हूँ तो यहाँ पर आपको expiridate कर लेना है अपके card की और expiridate अईटर करने के बाद यहाँ पर आपको cvv- molay डाल लेना रहे हैं तो मैं यहाँ पर CVV नंबर में इंटर कर लेता हूं कि उपर क्लिक करना है 106.90 पैसे आपको लग रहा है तो यहां पर मैं भी पे के उपर क्लिक कर लेता हूं और यहां पर OTP आ चुका है तो OTP हमें इंटर करना है और verify के उपर click करना है तो यहां पर आप देख सकते हो हमारा payment जो है वो successful हो रहा है payment success होने का यहां पर message आपको दिखाई देगा यहां पर बोल रहा है कि one minute लगेंगा तो इस तरह से आपका payment receipt जो है वो आ चुका है यहां पर payment का option जो है वो success दिखाई दे रहा है तो आभी आपको continue के उपर click करना है और यहां से continue के उपर click करने के बाद यहां पर authentication proceed करना है और use my other card details for e-signing e-signing के लिए आपका आधर card details लेना है और authenticate के उपर click करना है और continue with e-keyc के उपर click करना है और एक OTP आपके mobile के उपर आ जाता है OTP यहां पर enter कर लेना है फिससे OTP की verification होगा आपका यहां पर OTP यहां पर मैं enter कर लेता हूं और submit के उपर click करना है और इसके बाद continue with e-sign इसके उपर आपको click करना है और यहां पर I hear by authorize NSDL इसके उपर आपको tick करना है और आपका आधार नंबर जो है यहां पर लिख लेना है आपको ताकि फिर से OTP आपको मिल सके आधार की तरफ से यहां पर मैं आधार नंबर लिख लेता हूं मेरा complete तो अभी send OTP इसके उपर आपको click करना है तो OTP जो है वह आ चुका है हमारे mobile पर अभी हम यहां पर OTP जो है वह एंटर कर लेता हो तो OTP डाल दिया हमने और यहां पर OTP डालने के बाद verify OTP इसके उपर click करना है तो इस तरह से हमारे जो अप्लिकेशन जो है वह रेडी हो गई है और यहां पर अगर आपको यह अप्लिकेशन ओपन करना है तो आपको continue में आपकी data of birth जो है वह एंटर करना है data of birth आपकी है वह ए आधार का जो फोटो है वह आपके pen card के उपर यूज होगा तो इस तरह से आपको pen card के लिए apply करना है तो मैं आपर download PDF इसके उपर click कर लेता हूं तो यहां पर date of birth एंटर करना है अगर PDF को आपको open करना है तो तो मैं आपर date of birth एंटर कर लेता हूं कोई space नहीं देना है जैसी date date of birth है उससाब से zero zero लगाना है और यहां पर इस तरह से हमारा form जो है वह ready हो गया है तो आधार sign आधार EKYC sign हुआ है इसलिए आपको form में signature नहीं दिखाए दे रही है और उसी तरह से आपको कोई document भेजने की जरूरत नहीं है pen card के लिए तो इस तरह से आपको नए pen card के मुझे comment में जरूर बताए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चानल को subscribe करना मत भूलिए subscribe की बटन नीचे है और बाजू में जो bell icon है उसको भी press कर दीजे और हमारे वीडियो को share कीजे अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को जादा से जादा like कीजे ताक की हमें motivation मिलता रहे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई and take care